नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। दोस्तों, जिस समय देश तैयार हो रहा है भव्य दिव्य आयोजन की तैयारी के लिए, देश की नई संसद के उद्घाटन के लिए 28 मई को जो आयोजन होना है, जिसकी ज़िम्मेदारी, जिसके प्रचार प्रसार का सारा जिम्मा, सारा फोकस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे और इसी के साथ दरकिनार कर दी गई देश की पहली नागरिक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। इसे लेके जो सवाल उठ रहे हैं वे बहुत बड़े सवाल तो हैं ही, क्योंकि हम और आप तो अभी मर्सिया पढ़ने लायक नहीं हुए हैं। हमसे आपसे जो 2000 रुपए का नोट वापस छीन लिया गया है, दूसरे ढंग से नोटबंदी की वापसी हुई है 2016 के बाद, उसका जो पूरे अर्थव्यवस्था पे असर पड़ेगा इस पे चर्चा बहुत कम है, क्योंकि ध्यान दीजिए 2000 का नोट आरबीआई के मुताबिक तकरीबन 11 फीसदी करेंसी के बराबर है और इसका जो खामियाजा होगा वह मोदी सरकार उठाएगी कि नहीं उठाएगी, क्योंकि जब 2016 में इसे लागू किया था तब भी सवाल उठ रहे थे। तो एक तरफ प्रचार तंत्र है मोदी जी का और दूसरी तरफ बदहाल बेहाल अर्थव्यवस्था। देश की जो नई संसद बनी है इसे लेकर तमाम तरह के सवाल लंबे समय से उठते रहे हैं, लेकिन ये जो दो अहम बिंदु हैं, दो अहम बिंदु, पहला यह कि आखिर किस हैसियत से, किस कानूनी प्रावधान से यह काम देश के प्रधानमंत्री कर रहे हैं और देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सिरे से इससे बाहर कर दिया गया है, पूर्व राष्ट्रपति को भी नहीं बुलाया गया है, आखिर क्या वजह है इसके पीछे? और दूसरा बहुत अहम सवाल, आखिर क्या सोचकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार ने इस अहम दिन को चुना है? यहां दो बातें बहुत अहम हैं। देश का संविधान, उसका आर्टिकल 79 एक तरह से निर्धारित करता है कि देश के राष्ट्रपति का क्या रिश्ता होगा देश की संसद से, और देश के प्रधानमंत्री लोकसभा में जो पूरी की पूरी बहुमत है उसे लीड करके प्रधानमंत्री बनते हैं। इसीलिए जब पहला सत्र होता है, संयुक्त सत्र होता है, तब देश के राष्ट्रपति उसे संबोधित करती हैं। यहां इस पूरे प्रचलन को साइडलाइन करके, धता बता के यह पूरा इवेंट मोदी जी के इर्द गिर्द बुना गया है। वहीं दूसरी तरफ जो एक बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर यह तारीख 28 मई क्यों चुनी गई और इसे लेकर कोई पर्देदारी भी नहीं की है। बहुत साफ साफ शब्दों में भारतीय जनता पार्टी के आईटी सेल के जो प्रमुख हैं अमित मालवीय, वो खुद कहते हैं कि इसी दिन सावरकर का जन्म हुआ था और हम सब जानते हैं सावरकर का क्या रिश्ता भारतीय जनता पार्टी आरएसएस से है और उससे बड़ा रिश्ता क्या उनका रहा जिसके आधार पर वह जेल में रहे। वह मामला था महात्मा गांधी की हत्या का। अब आप देखिए कि जो नई संसद है उसका उद्घाटन 28 मई को हो रहा है और क्या इसका एक कनेक्शन, एक कड़ी जुड़ती है कि 28 मई को ही देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का फ्यूनरल हुआ था, यानी अंतिम संस्कार हुआ था। 1964 में 27 मई को उनका निधन हुआ और 28 मई को पूरा देश शोक में डूबा, उसी दिन उनका अंतिम संस्कार हुआ। और हम सब जानते हैं मोदी सरकार का नेहरू जी से जो प्रेम है वह जग जाहिर है। सवाल बहुत सीधा सीधा साफ साफ है कि यह जो नई संसद है जिसे विपक्ष लंबे समय से इस पे जो पैसा खर्च हुआ उसे लेकर सवाल उठाती रही है, और आज वही विपक्ष, वही विपक्ष के दल पूछ रहे हैं कि यह जो पूरा का पूरा आयोजन है, इस आयोजन के केंद्र में देश के प्रधानमंत्री कैसे हैं और क्यों हैं। हालाँकि दोस्तों, कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जो लोग 2014 से देश के प्रधानमंत्री को जानते हैं वे सोच ही सकते हैं कि इतने बड़े आयोजन के केंद्र में मोदी जी खुद को कैसे नहीं रखेंगे, क्योंकि हमने देखा है कि चाहे वो वंदे मातरम एक्सप्रेस का उद्घाटन हो, उसे हरी झंडी दिखाने की बात हो, देश के किसी भी कोने में मेट्रो रेलवे का उद्घाटन करना हो, और तो और अगर सरकारी नौकरी के जो प्रमाण पत्र हैं वह बांटना हो, कोई भी मौका मोदी जी छूटते नहीं हैं, छोड़ते नहीं हैं, जहां एक अच्छा फोटो शूट हो सकता है, जहां एक अच्छा पीआर उनके इर्द गिर्द रचा जा सकता है। और तो और हम सबने यह भी देखा था कि जब राम मंदिर अयोध्या में उसकी फाउंडेशन, उसकी नींव रखी जा रही थी, तब भी तकरीबन वह चीफ प्रीस्ट की भूमिका में थे, यानी मुख्य पुजारी देश के प्रधानमंत्री बने हुए थे। इसी क्रम में आप देख सकते हैं कि संसद में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने, कांग्रेस के जो नेता हैं, कांग्रेस के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो सवाल उठाया है वह कितना वाजिब है। उन्होंने सीधे सीधे सवाल उठाया है कि मामला सिर्फ राष्ट्रपति पद की गरिमा की अवहेलना करने का ही नहीं है, मामला बहुत साफ है, क्योंकि इस समय देश की राष्ट्रपति एक आदिवासी समाज की महिला है द्रौपदी मुर्मू। उन्होंने साथ ही यह भी सवाल उठाया है कि पूर्व राष्ट्रपति कोविंद जी को भी क्यों नहीं बुलाया गया। सवाल बहुत तीखे और साफ हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि इनका जवाब न मोदी सरकार देना चाहती है और ना ही देगी। देश के लोकतंत्र का क्या हाल है, इसकी एक तस्वीर देश की राजधानी दिल्ली में दिखाई दे रही है। लगातार ही हम देख रहे हैं कि किस तरह से केंद्र की मोदी सरकार राज्य की अरविंद केजरीवाल सरकार को नकेल कसने के लिए क्या-क्या जुगत बैठा रही है। सबने देखा कि तकरीबन एक हफ्ते पहले सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ फैसला सुनाया कि यहां पर सरकार, जो चुनी हुई सरकार है, वही तय करेगी कि कैसे प्रशासन चलेगा। और देखिए, तुरंत ही केंद्र सरकार एक्शन में आई और उसने एक अलग सिस्टम बनाया, एक अलग स्ट्रक्चर ही खड़ा कर दिया, national capital civil service authority, जो तय करेगी कि किस तरह से जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, बाकी जो ऑफिसर्स हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, उनका किस तरह से ट्रांसफर होगा नहीं होगा, यानी सारी की सारी ताकत वापस फिर एलजी के पास चली गई। और इसे लेकर जिस तरह का मोबिलाइजेशन है, जिस तरह से अरविंद केजरीवाल के पक्ष में विपक्ष के अनेक दल उतर रहे हैं, वह दिखा रहा है कि शायद यह जो पूरी अरविंद केजरीवाल की अपील है, यह कारगर होगी। अरविंद केजरीवाल ने सीधे-सीधे अपील की है तमाम नेताओं से, तमाम दलों से जिनकी सरकारें चल रही हैं, कि अगर इस अध्यादेश को सदन में परास्त कर दिया जाता है तो तमाम लोगों के लिए, तमाम राज्य सरकारों के लिए काम करना आसान होगा। और इसी क्रम में अब वह जाएंगे ममता बनर्जी से मिलने के लिए, कोलकाता पहुंचेंगे और फिर उसके बाद शिवसेना के उद्धव ठाकरे से भी मिलेंगे, एनसीपी के नेता शरद पवार से भी मिलने मुंबई जाएंगे। यानी विपक्ष की यह जो एकता है, जिसकी एक झलक हमें कर्नाटक में कांग्रेस की जो जीत हुई थी वहां पर जो दिखाई दी थी, उसके आगे बढ़ती हुई साफ-साफ नजर आ रही है। यह बहुत मानीखेज है कि एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री, उनके साथ तेजस्वी आते हैं, मिलते हैं, और अब अरविंद केजरीवाल तमाम नेताओं से मिलने जा रहे हैं। क्या यह जिस तरह का पूरा घटनाक्रम बन रहा है, जो आपको नक्शे पे दिखाई दे रहा है कि भारतीय जनता पार्टी किन राज्यों में शासन कर रही है और उसकी तुलना में वे तमाम राज्य ज्यादा बड़े हैं, ज्यादा प्रभावशाली हैं, जहां उसकी सीधी सरकार नहीं है।
2024 के लिए ये जो पूरा समीकरण चल रहा है, यह बता रहा है कि अगर विपक्ष मुद्दों पर एकजुट होता है तो उसके लिए 2024 में भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देना संभव हो पाएगा। और अंत में देखिए ये दो तस्वीरें, ये हैं बृजभूषण शरण सिंह। इन्होंने बहुत ही उदारता दिखाते हुए कहा है कि वह नार्को टेस्ट के लिए तैयार हैं। जी हाँ, क्योंकि हम सब जानते हैं और पूरी दुनिया जानती है कि देश की महिला पहलवानों ने किस तरह से सीधे-सीधे आरोप लगाया, बाकायदा इंसिडेंट लिखाए दिल्ली पुलिस को कि यह किस तरह से यौन शोषण करते थे। यहां तक कि पॉस्को का भी मामला है, यानी नाबालिग खिलाड़ी के साथ भी यौन शोषण का आरोप है। इसके बावजूद यह शख्स जो भारतीय जनता पार्टी का सांसद है, खुलेआम घूम रहा है और खुद ही बता रहा है कि वह नार्को टेस्ट के लिए तैयार है, बशर्ते जो महिला पहलवान है विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया, वे भी नार्को टेस्ट के लिए तैयार हो जाएं। ये देखिए क्या इत्तेफाक है कि जिस समय पूरी दुनिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की घूमते हुए तस्वीर आ रही है, लोकतंत्र की तस्वीरों के बारे में चर्चा हो रहा है, देश की राजधानी दिल्ली में एक महीने से महिला पहलवान न्याय के लिए बैठी हैं और मोदी सरकार के पास उनकी सुनवाई करने का जरा भी समय नहीं है। जो भारतीय मीडिया मोदी मंत्र की दुहाई दे रहा है, जी सेवन के संदर्भ में पूरा प्रचार प्रसार चला रहा है, वह यह भूल जा रहा है कि देश में महिला पहलवान हो या फिर जो मणिपुर में हिंसा हुई है, इन सब की जो अनदेखी है, दरअसल यहां पर इसके बीच में खड़ा हुआ है भारतीय लोकतंत्र। शुक्रिया।